अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Student Life. आज मैं आपके साथ साइकोलॉजी 101 के लेसन नंबर 39 को डिस्कस करूंगी। इसकी हेडिंग क्या है? साइकोथेरेपी। ये भी 38 लेसन का कॉन्टीन्यूस पार्ट है। तो देखते हैं इसमें क्या है। सबसे पहले इसमें बिहेवियर मॉडिफिकेशन। आपने लास्ट में भी 38 में भी पढ़ा था कि बिहेवियर मॉडिफिकेशन क्या होता है, जिसमें बिहेवियर को, रवैयों को जज करना होता है, उनको मॉडिफाई करना होता है, उसके मुताबिक पेशेंट का ट्रीटमेंट करना होता है। अब इसमें क्या है कि एक थेरेप्यूटिक जो टेक्निक है जिसमें बिहेवियर को जज किया जाता है कि वो किस लेवल का है। अगर वो हाई लेवल पे गया हुआ है पेशेंट का बिहेवियर तो उसको लो लेवल पे लाया जाता है, अगर लो लेवल पे है तो उसको हाई लेवल पे लाया जाता है। यानी इसकी उसके मूड को, उसकी फ्रिक्वेंसी को चेक किया जाता है कि जो डिज़ायर बिहेवियर उसको चाहिए या उसका होना चाहिए उस पर उसको लाया जाता है। उसके बाद स्टेप्स इन बिहेवियर मॉडिफिकेशन, इसमें क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं कि सबसे पहले टारगेट होता है कि बिहेवियर को जज करना है कि वो कैसा है। उसके बाद डिज़ाइन करना होता है, प्लान करना होता है कि हम कैसे इसके इस बिहेवियर में जो इशू इन्वॉल्व है उसके बिहेवियर को ख़राब करने में या उसको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो बेयर करनी पड़ रही है उसमें जो इशू इन्वॉल्व है उनको देखा जाए और उनकी मॉनिटरिंग की जाए और अच्छे तरीके से जो फिर उसके मुताबिक जो प्लानिंग और जो टेक्निक्स या जो थेरेपी उस पर यूज़ करनी है उसको अच्छे तरीके से उस पर इम्प्लीमेंट किया जाए और उसकी केयरफुली मॉनिटरिंग की जाए। उसके बाद क्या है, शेपिंग। अब शेपिंग में क्या है कि सबसे पहले ये देखा जाता है कि एक पर्सन का जो रवैया है वो कैसा है, उसका रिस्पॉन्स कैसा है, उसको अच्छे तरीके से समझा जाता है। और जब इसको इस चीज़ को स्टार्ट किया जाता है तो उसमें देखा जाता है कि कैसे पेशेंट को आप डिज़ायर लेवल पे ला सकते हैं। यानी इसमें रीइंफोर्समेंट टेक्निक भी आप यूज़ करते हैं, रिवॉर्ड भी यूज़ करते हैं। यानी पेशेंट को आप डिफरेंट तरह के रिवॉर्ड्स के साथ या जैसे उसको एक आप पॉजिटिव वे के साथ उसको ट्रीट करते हैं कि अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तुम्हें ये इनाम दूंगा या तुम्हारे साथ ये अच्छा काम होगा। तो इसमें ये नहीं देखा जाता कि आपको इस पर कितनी सक्सेस मिली है, मतलब इसमें सिर्फ इलाज की तरफ ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। अगर पॉइंट में भी सक्सेस मिल रही है थेरेपिस्ट को या जो ट्रीटमेंट कर रहा है तो वो इस चीज़ को एग्री करता है, उसको एक्सेप्ट करता है और अपने काम की तरफ तवज्जो देता है। अब वो क्या है कि वो बिहेवियर को लर्न करता है। अगर वो बिहेवियर को लर्न कर लेता है और उसको सारी समझ आ गई है कि मैंने पेशेंट को कैसे ट्रीट करना है, मैंने इस पर टेक्निक्स कैसे यूज़ करनी है, अगर मुझे रीइंफोर्समेंट टेक्निक्स की ज़रूरत है जिसमें हर चीज़ को एक फोर्सली पेशेंट से करवाया जाता है, नेगेटिविटी से या पॉजिटिविटी से या डांट के या जिस तरह भी, तो अगर वो इन सब चीज़ों को समझ लेता है तो वो क्या करता है, वो उसके लिए ईजी हो जाता है पेशेंट को ट्रीट करना। जैसे अगर कोई कुछ सीखना चाहता है, कोई म्यूज़िक सीखना चाहता है या कोई भी काम सीखना चाहता है, तो वो उसको अगर नहीं आ रहा तो वो री रीइंफोर्समेंट तरीके से सीखता है, यानी मैंने इस काम को करना ही है, सीखना ही है, चाहे मुझे वो स्टार्टिंग पॉइंट पे ही क्यों ना समझ आए। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, यूज़फुलनेस ऑफ बिहेवियर थेरेपी। यानी बिहेवियर थेरेपी कितनी ज़्यादा यूज़फुल हो सकती है या बेनिफिशियल हो सकती है। तो ये क्या है, ये पेशेंट पे फिफ्टी टू नाइन्टी परसेंट काम कर जाती है। यानी अगर आप पेशेंट को अच्छे तरीके से ट्रीट करो, उसको प्रोफेशनली आप उस पर काम करो तो ये आपको अच्छा रिज़ल्ट देती है। जैसे कोई नशे का शिकार है या स्मोकिंग में इन्वॉल्व है या किसी और गलत आदत में, एनजाइटी में या डिसऑर्डर में इन्वॉल्व है, तो अगर आप उसको थेरेपी के ज़रिए या इस तरह ट्रीट करेंगे तो आपको उसके अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। उसके बाद क्या है कि ये चीप और इकनॉमिकल होता है अगर आप प्रॉब्लम पे फोकस करके उसको सॉल्व करना शुरू हो जाएं। उसके बाद क्या cognitive approach in behaviour modification. Cognitive approach क्या आती हैं, जो आपकी इनर पावर्स होती हैं। उसमें क्या है कि आप जब बिहेवियर मॉडिफिकेशन आप टेक्निक यूज़ कर रहे हैं तो उसमें कोग्निटिव अप्रोच को आप कितना एक्सेप्ट कर रहे हैं या उसके मुताबिक आप इतना कितना काम कर रहे हैं, आप पर्सन की थ्योरी, उस बिलीव को, उसकी जो भी मोटिवेशन है उसको आप कितना समझ रहे हैं, उसके मुताबिक आप उसको मॉडिफाई कर रहे हैं, उसको ट्रीट कर रहे हैं। तो उसके बाद क्या स्टेप इन बिहेवियर मॉडिफिकेशन, इसमें क्या है कि आपने सबसे पहले वही के बिहेवियर को समझना है। आपका मेन गोल ये होता है कि आप बिहेवियर को समझ सके, उसके मुताबिक आप देखें, इसके बैकग्राउंड में जाएं कि इसका बिहेवियर ऐसा क्यों हुआ या इसमें क्या इश्यूज़ इन्वॉल्व थे, क्या प्रॉब्लम इन्वॉल्व थी। उसके बाद अगर आप कोई टेक्निक यूज़ करें तो आपने उसको कैसे डिज़ाइन करना है, कैसे प्लान करना है, कैसे उसके ऊपर पेशेंट के ऊपर इसको इम्प्लीमेंट करना है। फिर आप इसको इवेलुएट करते हैं और देखते हैं कि आपको इसका डिज़ायर रिजल्ट क्या मिल रहा है। उसके बाद ऑल्टरिंग इन बिलीफ सिस्टम, ये भी वही 38 वाला ही सारा इसमें आ रहा है, रिपीट हो रहा है कि आप देखते हैं कि अगर लोगों का बिलीफ सिस्टम ख़राब है, यानी उनका रवैया दूसरे लोगों के बारे में, उनका यकीन या फिर सोसाइटी में उनको मूव करने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप उनका वो वे चेंज करते हैं। आप उनका लोगों के साथ इंटरेक्शन अच्छा करने की कोशिश करते हैं, उनके बिलीफ को अच्छा करने की कोशिश करते हैं। आप ये चाहते हैं कि ये लोगों के साथ इनका इंटरेक्शन अच्छा हो, ये सोसाइटी में मूव कर सके, लोगों पे बिलीव कर सकें। उसके बाद क्या कॉग्निटिव थ्योरी फॉर डिप्रेशन, इसमें क्या होता है, इसमें पेशेंट को इस काबिल बनाया जाता है कि वो अपना जो भी उसका डिप्रेशन उसके माइंड में चल रहा है या जो वो सोच रहा है उसको पॉजिटिव वे में लेके आए, यानी अपनी सोच को चेंज करे, अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करे। उसको सिखाया जाता है कि वो अपनी इनर पावर से अपनी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकता है। उनको इस इस चीज़ के बारे में ये यकीन दिलाया जाता है कि जो डिप्रेशन है या जो आपकी डिप्रेसिव सिचुएशन है वो आपकी नेगेटिव थॉट्स की वजह से वजह से हैं, जो आपके दिमाग में बार बार अकर हो रही हैं, बार बार आ रही हैं, ऑटोमेटिकली आ जाती हैं, तो आप उनसे अनअवेयर होते हैं। आपको क्या करना होता है कि आपको उन उन सोचों पे कंट्रोल करना होता है, अपनी सेल्फ पावर को यूज़ करना होता है। ठीक है, अब इसमें फैक्टर्स क्या इन्वॉल्व होते हैं कि आप कैसे एक पेशेंट को ट्रीट करते हैं। सबसे पहले आपने देखना होता है कि उसका जो बिलीफ सिस्टम है वो कैसा है। अगर वो उसका जो यकीन है वो गैर मुतज़लज़ल है, यानी किसी पे नहीं है या किसी बात के बारे में उसको खौफ है, तो आपने पहले उसको दूर करना होता है। उसकी जो डिप्रेशन का जो केस है उसको आपने इवेलुएट करना होता है कि इसको किस किस्म का डिप्रेशन है, किस बातों से है। उसके इन्वायरमेंटल सिचुएशन को देखना होता है कि उसमें उसकी इन जो डिप्रेशन है उसमें क्या सिचुएशंस इन्वॉल्व है, इन्वायरमेंटल सिचुएशंस इन्वॉल्व है या क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में आया है। और उसके बाद आपने उसके ऑल्टरनेटिव या अफेक्टिव सोल्यूशन उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सर्च करने होते हैं। उसके बाद क्या रैशनल इमोटिव बिहेवियर थेरेपी, ये क्या है कि ये एल्बर्ट ने 1962 से 1977 में डेवलप करवाई और इसका फोकस क्या था कि इरेशनल बिलीफ्स जो हैं उनको चेंज करना, उनको एक्सेप्ट करना कि हाँ ये भी वजूद रखते हैं या इनको कैसे चेंज किया जा सकता है। उसके बाद क्या है कि पेशेंट के इरेशनल बिलीफ्स को ख़त्म किया जाता है और उसको इन चीज़ों से अवॉइड करने का कहा जाता है कि वो एक चीज़ को अपने ऊपर तारी ना कर लें, एक चीज़ को अपने ऊपर बिल्कुल फोकस ना कर लें इस चीज़ पे कि मुझे ये करना ही करना है या मुझे ये चाहिए। कई वेज़ ऐसे होते हैं आपकी लाइफ में जब आपको अगर कोई चीज़ नहीं मिल रही तो आप उसको अपने ऊपर बहुत ज़्यादा जुनूनी कैफियत में तारी कर लें या उसके पीछे बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट शो करवाएं तो उससे आपको डिप्रेशन हो जाता है। अगर वो आपको नहीं भी मिल रही तो इसमें आपको अपना वे चेंज करना चाहिए या आपको उसको ऑल्टरनेट सर्च करना चाहिए कि अगर ये नहीं मिल रहा तो मुझे इसके ऑल्टरनेट की तरफ जाना चाहिए या मुझे और कोई सोल्यूशन देखना चाहिए। उसके बाद क्या अपने बिहेवियर को चेंज करने की टेक्निक्स यूज़ करवाई जाती हैं ताकि वो इस चीज़ पे फोकस करें कि वो अपने एटीट्यूड को कैसे चेंज कर सकते हैं, अपने रैशनल जो भी उनका बिहेवियर है उसको कैसे वो चेंज कर सकते हैं। और उनको ये सिखाया जाता है कि वो अपनी हिफाजत करें या अपने आप को समझें, अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है, अपनी थिंकिंग है, उनको समझे और उसके मुताबिक चलें। उसके बाद क्या ह्यूमनिस्टिक थेरेपीज, इसमें क्या है कि इंसान जो है वो अपनी सोच, अपनी सलाहियत के मुताबिक अपनी किस्मत को शेप दे सकता है। यानी अगर वो वो जो सोचता है या वो जो करना चाहता है वो उसके इख्तियार में होता है। अगर वो अच्छा सोचेगा, अच्छा करेगा तो उसको फ़ायदा होगा। अगर लोग इस बात को समझेंगे कि हमारे लिए अगर हमें एक चीज़ नहीं मिल रही या हमने बहुत ज़्यादा कोशिश के बाद भी इसको अचीव नहीं किया तो इस चीज़ को छोड़ के हमें दूसरे की तरफ जाना चाहिए, तो वो उनके लिए ज़्यादा पॉजिटिव होगा, ना कि उस चीज़ के इन्फोर उस चीज़ को अपने ऊपर हावी करके उसमें वो डिप्रेशन का शिकार हो जाए। और इस चीज़ को समझना कि हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, कब इंपॉर्टेंट है और कितना इंपॉर्टेंट है और हमें उसके मुताबिक कितना काम करना है, ठीक है। वो और उसमें क्या है कि वो अपनी पर्सनैलिटी को मुकम्मल देखे, ना कि अपनी डिफरेंट फैक्टर्स की वजह से या डिफरेंट सिचुएशन की वजह से अपनी पर्सनैलिटी को पार्ट्स में तकसीम कर ले, यानी इस तरह के अपनी पर्सनैलिटी को वो अच्छे तरीके से जज ही ना कर सके और अब कुछ चीज़ों के पीछे अपनी पर्सनैलिटी को, अपनी शनाख्त को ख़राब कर ले। उसके बाद क्या ह्यूमनिस्टिक अप्रोच एम्फसाइजेस कि ह्यूमनिस्टिक अप्रोच किस चीज़ पे जोर देती थी, इंडिविजुअल फ्रीडम पे, capacity for personal growth, intrinsic worth पे और पोटेंशियल सेल्फ फुलफिलमेंट पे, यानी आप में कितनी पावर है कि आप अपनी जो डिज़ायर है उसको पूरा कर सकें। उसके बाद रॉजर्स अप्रोच है। रॉजर्स के अप्रोच के बारे में क्या है, क्लिनिकल थ्योरी है जो कि रॉजर्स के एक्सपीरियंस पे बेस है, जो उसने क्लाइंट्स के साथ डील करते हुए किया था। इसमें क्या है कि उसकी जो थ्योरी थी वो फ्रायड से ही मिलती जुलती थी और लॉजिकल एस्पेक्ट्स थे इसकी थ्योरी के, वो इस चीज़ पे एम्फसाइज करता था कि जो लाइफ का बेसिक फैक्टर है वो है फोर्स ऑफ लाइफ, जो जिसको एक्चुअलाइजेशन टेंडेंसी भी कहते हैं, यानी आप अपनी एक्चुअलाइजेशन, अपनी सेल्फ पर्सनैलिटी को ग्रूम करें, उसको डेवलप करें और उसके मुताबिक अपनी जो फुलफिलमेंट है, अपनी जो डिज़ायर है उनको पूरा करने की कोशिश करें। अब इसमें क्या क्या था, optimal psychological adjustment, optimal psychological maturity, incongruence और complete openness to experience. Humanistic approach, इस अप्रोच का क्या मकसद था या ये क्या सजेस्ट करती थी कि, कि लोगों का अपनी ज़िंदगियों पे कंट्रोल है, अगर लोग अपनी सेल्फ पावर को यूज़ करें, उसको डेवलप करें तो वो समझ सकते हैं कि हमारे लिए क्या अच्छा है, हमें क्या करना है और कैसे करना है। अब उसमें ये था कि रॉजर्स ने किस चीज़ की तरफ फोकस किया कि जो थेरेपिस्ट हैं उनको क्या प्रोसेस मेंटेन करना चाहिए, कॉन्ग्रुएंस का, एम्पथी का और रिस्पेक्ट का। कॉन्ग्रुएंस, एम्पथी और रिस्पेक्ट। कॉन्ग्रुएंस क्या होता है? ऑनेस्टी के साथ क्लाइंट को डील करे, जीनियसनेस के साथ। और एम्पथी क्या है, उसमें इस चीज़ का, इस चीज़ की समझ होनी चाहिए कि वो पेशेंट के रवैये को फील कर सके, उसकी एबिलिटी को फील कर सके और वो रिस्पेक्टेडली पॉजिटिव होके पेशेंट का इलाज करे। उसके बाद Carl Rogers psychotherapy. Carl Rogers इस बात की वजह से बहुत बेस्ट जाना जाता है कि उसने इस थेरेपी में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया और उसको कैसे पहचाना जाता है, person centred, client centred therapy, non directive therapy भी इसको कहते हैं। अब ये आपके ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि कार्ल रॉजर्स की जो थेरी है उसको किस किस नाम से जाना जाता है, जैसे पर्सन सेंटर्ड है, क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी है या फिर नॉन डायरेक्टिव थेरेपी है। और इसको रोजेरियन थेरेपी भी कहते हैं। और उसकी इसमें मेन टेक्निक क्या थी, रिफ्लेक्शन की थी, जिसमें ये था कि अपने जो इमोशनल हैं उनको पहचानें, उनको समझें। और इसमें ये था कि जो थेरेपिस्ट है उसको पेशेंट के जो भी प्रॉब्लम है, जो भी सिचुएशन है उसको अच्छे से समझ के और फिर उसके मुताबिक उसकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट करना चाहिए। उसके बाद अदर अप्रोचेज हैं जिसमें एग्जिस्टेंशियल थेरेपी है। इसमें क्या आता है कि जब इंसान का फोकस होता है उसकी फ्रीडम पे, उसकी पोटेंशियल पावर्स पे, पॉजिटिव फोर्सेस पे। एग्जिस्टेंशियल थेरेपी बेसिकली इस चीज़ पे बेस करती है जब आप अपने मुल्क में फ्रीडम के साथ आप फिर सकते हैं या अपने अपने काम कर सकते हैं। अगर आपको ऐसी आज़ादी नहीं मिल रही या आपको as a whole, as a individual ऐसी आज़ादी नहीं मिल रही तो आप क्या करते हैं, आप खौफ और डिफरेंट प्रेशर्स का शिकार हो जाते हैं। तो इस थेरेपी का क्या मकसद होता है कि ऐसे जो पेशेंट होते हैं जो अपने ऊपर खौफ तारी कर लेते हैं या लोगों से मिलना जुलना या बाहर निकलना छोड़ देते हैं, तो उनको पॉजिटिविटी उनकी लाइफ में लाई जाती है, उनको फ्रीडम की वैल्यू समझाई जाती है और उनको डिफरेंट एस्पेक्ट से उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। और क्या होता है कि थेरेपिस्ट इस चीज़ को यकीनी बनाता है कि वो एक इंडिविजुअल पर्सन को ये समझा सके कि वो एज अ इंडिविजुअल अपना रोल कैसे प्ले कर सकता है या अपनी आज़ादी को कैसे यूज़ कर सकता है, यानी वो अपनी लाइफ को बेटर तरीके से किसी भी माहौल में एडजस्ट करके कैसे गुजार सकता है, अपनी प्रॉब्लम्स को कैसे ओवरकम कर सकता है। उसके बाद क्या है, गेस्टाल्ट थेरेपी। गेस्टाल्ट थेरेपी में क्या था कि जब इन जब पेशेंट अपनी फीलिंग्स को, अपनी जो भी थिंकिंग है उनको शो करवाता है किसी गुस्से के साथ, किसी एंगर के साथ, जैसे उसके माइंड में अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट है, कोई तजाद है, कोई परेशानी है, तो वो क्या करता है, वो एक दूसरे पे निकालने की बजाय अपनी परेशानी किसी और ज़रिए से निकाल रहा है। जैसे पेरेंट्स बच्चों पे निकाल रहे हैं अगर एक दूसरे पे नहीं, या फिर या फिर वो क्या करते हैं, वो अपने आप को पेरेंट्स कंसीडर करते हुए अपना जो भी फ्रस्ट्रेशन है या अपनी जो भी थिंकिंग है वो बच्चों पे अप्लाई करते हैं। और इसमें क्या होता है, इसमें इस इन चीज़ों को, इन मेथड्स को अप्लाई किया जाता है कि जो पेशेंट की जो थिंकिंग है या जो थॉट्स हैं, कॉन्फ्लिक्टिंग थॉट्स है, फ्रस्ट्रेशन है उसकी, वो वो कम की जा सके और डिफरेंट एक्टिविटी से उस इनको उनकी इन चीज़ों को ओवरकम किया जा सके। उसके बाद ग्रुप थेरेपी क्या है? ग्रुप थेरेपी में ऐसा होता है कि जब लोग अपनी प्रॉब्लम्स को या डिफ़िकल्टीज़ को ग्रुप मेंबर्स के साथ डिस्कस करते हैं, जैसे कुछ लोग होते हैं जो कि डिफरेंट तरह के लोगों के साथ जिनका राब्ता होता है, कांटेक्ट होता है, वो किसी थेरेपिस्ट के साथ उनका कांटेक्ट है या किसी डॉक्टर के साथ है, तो वो क्या करते हैं, वो अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस करते हैं, उनका सोल्यूशन जानने की कोशिश करते हैं या फिर ये देखते हैं कि हम इन चीज़ों को कैसे ओवरकम कर सकते हैं, या उनकी सोसाइटी में अगर ऐसे लोग हैं तो वो ग्रुप में, डॉक्टर्स के ग्रुप में, थेरेपिस्ट के ग्रुप में बैठे हैं तो वो प्रॉब्लम्स को शेयर करते हैं कि हम अपने इर्द गिर्द के लोगों को कैसे बेहतर बना सकते हैं, उनकी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद फैमिली थेरेपी है, जिसमें फैमिली इंक्लूड की जाती है या फैमिली मेम्बर को इंक्लूड किया जाता है कि वो अपने जो भी पेशेंट को या अपने पर्सन को कैसे हैंडल कर सकते हैं, उसकी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। उनको समझाया जाता है कि वो पेशेंट के साथ कैसे ट्रीट कर सकते हैं, उसको उसकी नेचर को समझ कैसे समझें कि अगर फैमिली इश्यूज़ की वजह से कोई प्रॉब्लम क्रिएट हुए हैं तो फैमिली को कैसे इनमें इन्वॉल्व करके इन प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। उसके बाद बायोमेडिकल थेरेपीज़ है, जिनमें मेडिकेशन है, साइको सर्जरी है, लाइफस्टाइल चेंजेस है। यानी अगर मेडिकेशन की ज़रूरत है तो वो दी जाती है, किसी सर्जरी की ज़रूरत है तो वो की जाती है, या फिर लाइफस्टाइल चेंज करवाया जाता है जिस जिसकी वजह से पेशेंट को प्रॉब्लम हो रही है या वो या वो कोई साइकोलॉजिकल मेंटल प्रॉब्लम बेयर कर रहा है तो उसका लाइफस्टाइल चेंज करवाया जाता है ताकि उसकी जो लाइफ है, उसका जो उसकी जो रूटीन है उसको बेटर किया जा सके। तो ये था आज का लेक्चर। अब इसमें इंपॉर्टेंट देखते हैं। तो ये स्टार्ट में आपका सारा 38 का ही कंटिन्यूस पार्ट है। तो आपको यहाँ से जो इसमें अदर अप्रोचेज़ हैं आप इसमें ये सारी देख लें कि ये क्या होती हैं, जैसे एक्सटेंशियल है, गेस्टाल्ट है, ग्रुप है, फैमिली है, बायोमेडिकल थेरेपीज़ हैं। तो ये आप इनको इनका कॉन्सेप्ट क्लियर करें। बाकी लेक्चर को आप एक दफ़ा थॉरली रीड कर लें ताकि ऑब्जेक्टिव में आपके काम आ सके। और जिन साइकोलॉजिस्ट या फिलोसफर ने जो अप्रोचेज़ इंट्रोड्यूस करवाई हैं उनका नाम और डेट्स ज़रूर याद रखा करें क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव में आ जाता है। तो ये था आज का लेक्चर, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। और मेरा ब्लॉग है और उससे आपको पास्ट पेपर्स के लिंक मिल जाएंगे और हैंडआउट्स भी आपके काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे हैं, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और फेसबुक और इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं चैनल को। और मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।